Hello friends, welcome to English Literature. Today we are going to discuss how to crack htet 2022. जैसे कि फ्रेंड्स हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं कि htet को या फिर हमारे जो कल वाला जो सेशन था जो कि एस एस सी को लेकर था, सर्व शिक्षा अभियान को लेकर था, तो फ्रेंड्स आज भी आज हम डिस्कस करेंगे कि जो htet है हमारा 12 और 13 नवंबर को, उसको हम with in 2 Month with in 60 days हम कैसे घर बैठे ही Crack कर सकते हैं, क्वालिफाई कर सकते हैं। और फ्रेंड्स आपको पता है कि ये htet कितना बेनिफिशियल रहने वाला है, चाहे हमारी रेगुलर भर्ती आए या फिर इरेगुलर भर्ती आए, जो हमारी कौशल रोजगार के निगम के तहत भी भर्ती आने वाली है तो भी आपका htet है वो काफ़ी ज़रूरी रहेगा। htet के बिना आप टीचर नहीं लग सकते। तो हरियाणा में बेसिकली htet है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है टू बी ए टीचर। तो फ्रेंड्स यहाँ हम देखेंगे कि 2 महीने में htet को घर बैठे कैसे पास कर सकते हैं, या हम कहें बिना कोचिंग के हम कैसे htet को Crack कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स पूरी Strategy है वो htet के ऊपर रहेगी। तो यहाँ हम थोड़ा सा पहले डिस्कस कर लेते हैं कि जो htet का एग्जाम है वो 12 और 13, 12 और 12 एंड 13 नवंबर को होने वाला है फ्रेंड्स, जो कि 2022 का रहेगा। तो फ्रेंड्स इसी के ऊपर पूरा सेशन बेस्ड है। जैसा कि फ्रेंड्स वैसे मैं आपको बताऊं, मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस मैं आपके साथ शेयर करूंगी, because of मैंने कहीं भी कोचिंग नहीं ली जो कि htet से रिगार्डेड हो। तो फ्रेंड्स यहाँ मैंने, मैंने भी घर ही बैठे तैयारी की थी। जैसे कि फ्रेंड्स जैसे मेरा पहले वाला htet हुआ था तो two thousand twenty, sorry, two thousand thirteen में हुआ था फ्रेंड्स, जैसे ही तो वो htet था उस टाइम पे तो फ्रेंड्स यूट्यूब भी नहीं था। जैसे आज हम नेट वगैरह यूट्यूब पे काफ़ी क्लासेस, काफ़ी ज़्यादा स्कोप सोर्सेज हैं आपके पास कि आप घर बैठे कर, Crack कर सकते हो htet के एग्जाम को। लेकिन उस टाइम पे तो यूट्यूब भी नहीं था, घर बैठे ओनली बुक्स के बेस पे मैंने अपने htet है वो Crack किया था। फिर तो फ्रेंड्स धीरे धीरे तो सोर्सेज इतने आने लग गए कि आप ऑनलाइन क्लासेज ले सकते हो कहीं से भी। जैसे हम ही अपनी Strategy शेयर करते हैं वो आप सुन सकते हो, उनको फॉलो करके आप अपनी तैयारी को कर सकते हो। तो कंप्लीट लास्ट तक मेरे साथ बने रहिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगी क्लास और आपका htet है वो क्वालिफाई करवा के ही जाएगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस क्लास को फॉलो करिए। 100% मैं गारंटी के साथ कह सकती हूँ कि जो आपका htet होगा 2022 का वो श्योर ही आपका Crack होगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो स्टार्ट करते हैं। पहले थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं कि जो Syllabus है वो क्या रहेगा htet का। तो फ्रेंड्स जैसा कि आप जानते हो कि htet का जो एग्जाम है वो 150 क्वेश्चंस का हमारा एग्जाम होता है, जो कि 150 मार्क्स का ही रहता है। इसमें फ्रेंड्स कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है, नेगेटिव मार्किंग है वो नहीं है।
और हमारे जो htet का जो एग्जाम है टू पार्ट्स में डिवाइडेड होता है, जिसमें 90 मार्क्स होते हैं फ्रेंड्स, वो कॉमन एग्जाम में आते हैं, कॉमन पेपर हम उसको बोल सकते हैं, कॉमन पेपर या कॉमन सेक्शन हम बोल सकते हैं। दूसरा जो पार्ट होता है वो होता है 60 मार्क्स का, जो कि हमारा सब्जेक्ट स्पेसिफिक, जैसे हमारा सब्जेक्ट इंग्लिश है तो 60 मार्क्स की हमारी इंग्लिश आएगी, जिसमें लिटरेचर और ग्रामर आएगा। बाकी जो हमारा कॉमन सेक्शन है इसमें अगर हम बात करें तो साइकोलॉजी आती है, जो कि काफ़ी ज़्यादा इजी रहती है और काफ़ी ज़्यादा मार्क्स लेके रखती है। तो यहाँ साइकोलॉजी का बात करें तो साइकोलॉजी की Strategy भी हम साथ साथ रखेंगे। तो फ्रेंड्स साइकोलॉजी में थ्योरी है साइकोलॉजिस्ट की, उनको हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। थ्योरी ऑफ, थ्योरीज ऑफ साइकोलॉजिस्ट, ठीक है फ्रेंड्स। साइकोलॉजिस्ट की जैसे थॉर्नडाइक के हैं, जैसे एरिक्सन की थ्योरी है, ठीक है, स्किनर ने कौन सा सिद्धांत दिया, इस तरह से बुद्धि लब्धि, ये जो काफ़ी इंपॉर्टेंट हमारे चैप्टर रहते हैं साइकोलॉजी में, जिसमें हमारा ल-, विकास से संबंधित आता है कि बच्चे का विकास कैसे होता है, लर्निंग कैसे होती है, मूल्यांकन है वो कैसे होता है, या फिर हम कहें जैसे थॉर्नडाइक की थ्योरी आ गई, ठीक है, और जीन पियाजे काफ़ी इंपॉर्टेंट रहते हैं, ठीक है, और उसके साथ साथ हमारे जो अलग से काफ़ी इंपॉर्टेंट हमारे जैसे नैतिक विकास का सिद्धांत किसने दिया, तो इस तरह से जो थ्योरी होती हैं, जो सिद्धांत होते हैं, वो काफ़ी ज़्यादा रोल प्ले करते हैं। फिर उसके साथ साथ अगर दूसरे अगर टॉपिक्स की बात करें, टॉपिक्स की बात करें साइकोलॉजी में, तो वो रहती है हमारी टीचिंग एप्टीट्यूड। टीचिंग एप्टीट्यूड क्या होता है, जैसे हम मान लो पीजीटी का एग्जाम देते हैं, तो पीजीटी के एग्जाम में ट्वेल्थ के बच्चे को हम कैसे पढ़ाएं, क्या ऐसा मेथड यूज करें, जैसे इंग्लिश पढ़ाते समय जो पेडागोजिकल यहाँ पे क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि कौन सा मेथड हमें अपनाना चाहिए कि हम अच्छे से अपनी बात को बच्चे तक कन्वे कर पाएँ, ठीक है। तो इस तरह से काफ़ी इजी रहता है और थर्टी मार्क्स का हमारा ये पोर्शन रहता है, जिसमें ट्वेंटी एट और ट्वेंटी नाइन तक बच्चे हैं वो लेके आते हैं नंबर्स, ठीक है फ्रेंड्स। इसको आप घर बैठे कैसे कर सकते हो, बुक्स लेके आइए कोई भी अच्छी सी पब्लिकेशन की, कोई भी यूट्यूबर, कोई भी बुक्स, किसी भी राइटर के आप बुक फॉलो कर सकते हो और उस बुक को लेके आइए, तीन चार बार एक ही बुक की स्टडी कीजिए, ठीक है। ये नहीं कि आज आपने दूसरी ले ली, तीसरी ले ली, दो चैप्टर इसके किए, दो चैप्टर उसके किए, ऐसे नहीं करना है। एक ही बुक को बार बार रिपीट करना है। आपको खुद ही महसूस होगा कि जब आपने पहले रीडिंग ली थी तो आप उसमें ओनली है हंड्रेड क्वेश्चन देख रहे थे, जैसे ही आपने दूसरी रीडिंग ली तो वन ट्वेंटी क्वेश्चन आपको नजर आएंगे उसी बुक में। जितने भी ऑप्शनल जब हमारे क्वेश्चंस हैं उनके चारों ऑप्शन को सोल्व करते चलिए। इससे क्या होगा, एक क्वेश्चंस में आपको चार क्वेश्चंस के, अ, आप देख पाओगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो किसी भी बुक को फॉलो कीजिए, उसी को तीन चार, तीन से चार बार रीडिंग कीजिए। फिर क्या करना है आपको देख लो, फिर उसके बाद क्या करना है आपको, प्रैक्टिस सेट, प्रैक्टिस।
सेट्स लगाना है, जिसमें आपको प्रीवियस पेपर प्रीवियस पेपर से आपको क्या होगा, प्रीवियस पेपर से आप एनालाइज कर पाओगे, एनालिसिस कर पाओगे कि किस साइड से, किस क्षेत्र से ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। फ्रेंड्स देखो, हमारा जो आर टेट है, हमारा जो पी टेट है, हमारा जो यूपी टेट है, उसके सब के Syllabus हैं, लेकिन जो हरियाणा है उसमें कोई भी Syllabus नहीं दे रखा। हम ओनली प्रीवियस क्वेश्चंस के आधार पर अपनी थ्योरी, अपनी जो Strategy है उसको बना सकते हैं। साथ ही साथ हम ये जो हमारे इम्पोर्टेंट जो सेक्टर्स रहते हैं, पोर्शन रहते हैं जो हमारे सब्जेक्ट को, उनको कवर करके हम बना सकते हैं। तो थर्टी मार्क्स में से आप ट्वेंटी फाइव से ज़्यादा क्वेश्चन नंबर हैं वो ला सकते हो। तो इस तरह से प्रीवियस पेपर सेट लगाइए, प्रैक्टिस सेट कीजिए और आपको क्या होगा, इससे आपको कॉन्फिडेंस आएगा। ठीक है, अब आप क्या करो, अब आपके पास दो महीने हैं, तो दो महीने में क्या करोगे आप, ये जो हमारी साइकोलॉजी की थ्योरिकल बुक है ना बेटा, उसको आप क्या करो, स्टडी करो। दस दिन में, विद इन टेन डेज आप कर, क्या कर पाओगे, जो बुक है उसकी आप एक रीडिंग दो रीडिंग ले पाओगे। एक रीडिंग तो टेन डेज में आप ले पाओगे, दूसरी रीडिंग क्या करोगे आठ दिन में ले पाओगे, तीसरी रीडिंग पाँच दिन में ले पाओगे। इस तरह से बीस दिन में आप क्या कर सकते हो, पूरी जो हमारा साइकोलॉजी का जितना भी Syllabus है उसको आप कवर कर लोगे। फिर उसके बाद आपके पास एक से डेढ़ महीना बचता है, उसमें आप प्रैक्टिस सेट लगाइए कि हर दिन एक प्रैक्टिस सेट मेरे को लगाना है। हंड्रेड क्वेश्चंस का हो सकता है, फिफ्टी क्वेश्चंस का हो सकता है, लेकिन अच्छे से लगाइए। ठीक है, टाइम मैनेजमेंट करके चलिए, इससे आपको क्या होगा, काफ़ी बेनिफिशियल रहेगा। बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं कि उनका टाइम मैनेजमेंट नहीं होता तो उनका एग्जाम छूट जाता है। लेवल आपका पीजीटी है तो उसमें फ्रेंड्स क्या है, स्टेटमेंट के क्वेश्चंस, बड़े बड़े स्टेटमेंट्स के क्वेश्चन भी पूछ लिए जाते हैं। जैसा लेवल होगा उतना ही हमारा पेपर का लेवल भी बढ़ जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, जैसे हम देखते हैं पीआरटी का लेवल मॉडरेट आता है, टीजीटी का थोड़ा सा उससे अबो आता है और पीजीटी का उससे भी अबो आता है। तो इस तरह से आप साइकोलॉजी को कर पाओगे। अब चलेंगे जो हमारा दूसरा पोर्शन रहता है, दूसरा सेक्शन रहता है, कॉमन सेक्शन रहता है। तो कॉमन सेक्शन रहेगा फ्रेंड्स, आप कहोगे तो मैं साइकोलॉजी का जो Syllabus है उसको भी आपके आपके साथ शेयर कर दूंगी। ठीक है, यहाँ पे थर्टी क्वेश्चंस के बाद हमारा जो नेक्स्ट पोर्शन आता है उसमें फ्रेंड्स टेन मार्क्स का हमारा क्या होता है, हरियाणा जीके होता है। क्या होता है, हरियाणा जीके होता है। हरियाणा जीके में सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चंस है वो कहाँ से पूछे जाते हैं फ्रेंड्स, सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चंस होते हैं फ्रेंड्स वो जियोग्राफी से, जैसे नदियों से पूछ लिए जाते हैं, या फिर हमारा जो अभ्यारण्य है वहाँ से क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, जो नेशनल हेरिटेज है वहाँ से क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। फिर एक और पोर्शन आता है कल्चर से, कल्चर से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। फिर आता है हमारा पॉलिटिकल और हिस्ट्री से, थ्योरिकल पढ़ते चलिए, वही मेथड आपको रखना है। आप विद इन फाइव डेज आप हरियाणा जीके पढ़ लोगे। अगर थोड़ा थोड़ा टाइम दोगे, मान लो दिन में आपने डेढ़ घंटा दे दिया, दो घंटे दे दिए, तो उसी में भी आप जो हरियाणा इतना बड़ा स्टेट नहीं है जो इतनी ज़्यादा जीके रखेगा। फिर वही मेथड आपको अप्लाई करना है कि क्या करोगे आप, प्रैक्टिस सेट लगाओगे, प्रैक्टिस सेट लगाओगे, ठीक है। प्रैक्टिस सेट लगाने के बाद क्या करोगे, जो जितने भी हमारे प्रीवियस ईयर हुए हैं, जैसे कि htet के आप किसी भी नेट से निकाल के देख सकते हो, किसी यूट्यूबर ने जो पढ़ा रखे है, जो टीचर्स ने आपको पढ़ा रखा है उसके निकाल के देख सकते हो। उनको एनालिसिस करिए, प्रैक्टिस करिए और टाइम मैनेजमेंट करिए, उससे आपके हरियाणा जीके है वो भी क्लियर हो जाएगी। इतना ज़्यादा अथा Syllabus नहीं है। फिर आता है हमारा ट्वेंटी सॉरी आगे टेन नंबर का, जिस तरह ये टेन नंबर हुआ, टेन नंबर के हमारा आता है रीजनिंग, रीजनिंग आता है। रीजनिंग की अगर हम बात करें तो फेवरेट टॉपिक रहते हैं रीजनिंग के, कैलेंडर, फिर आता है एज, एज वाले, ब्लड रिलेशन के, फिर आता है हमारा अल्फ़ाबेट के, अल्फ़ाबेटिकल हमारा नंबर सिस्टम सिस्टम आता है, नंबर सिस्टम। फिर उसके बाद अगर हम बात करें तो हमारे जो आकृतियाँ होती हैं, ट्रिग्नोमेट्री से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, अल्फ़ाबेटिकल काफ़ी ज़्यादा पूछे जाते हैं, नंबर सिस्टम से भी पूछे जाते हैं, कैलेंडर से भी पूछे जाते हैं, ब्लड रिलेशन रेशियो से भी क्वेश्चन है वो पूछे जाते हैं। तो कल जैसा कि हम बात करें कि जो हमारे रीजनिंग है फ्रेंड्स, रीजनिंग के कुछ सिलेक्टेड टॉपिक हैं दस से बारह, उन्हीं से क्वेश्चन आता है, उनसे आगे नहीं आता है। डायरेक्शन है मोस्ट फेवरेट टॉपिक रहता है, टू से थ्री क्वेश्चन कई बार पूछे गए हैं htet के एग्जाम में डायरेक्शन से। तो फ्रेंड्स काफ़ी इंपॉर्टेंट हमारा, काफ़ी ईजी पोर्शन है। और फ्रेंड आपको एक मूल मंत्र बताऊं, पहले आप वो काम करिए, वो प्रिपेयर किए, वो प्रिपेयर करिए जो आपका ऑलरेडी प्रिपेयर है, उसकी रिवीजन कीजिए। और फिर क्या करना आपको, मान लो रीजनिंग अच्छे से आती है, रीजनिंग के दस टॉपिक किए, टिक मार्क लगा लिया आपने कि मेरा रीजनिंग तो बिल्कुल क्लियर है, दस में से आठ से नौ मार्क्स या टेन बटा टेन आपको श्योर ही देखने को मिलेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, अब आगे चलते हैं। दस नंबर का हमारा आता है मैथ। जो मैथ्स है वो टेन मार्क्स का आता है, जिसमें मैथ की अगर हम बात करें तो रेशियो से रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं, मिक्सचर से रिलेटेड, ट्रेन से रिलेटेड, ट्रेन से रिलेटेड। फिर आते हैं हमारे जो पानी, जो टंकी वाले क्वेश्चंस होते हैं कि भाई एक टंकी इतने दिन देर में भरती है, एक नल इतनी देर में एक टंकी को भरता है और दूसरा नल इतनी देर में भरता है, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चन होते हैं। फिर वही एज, एज से रिलेटेड क्वेश्चन भी साइंस जो मैथ्स है वहाँ से पूछे जाते हैं। तो यहाँ हमारा ये पोर्शन है, ये फ्रेंड्स बहुत ईजी पोर्शन रहता है। आपने मान लो जो साइकोलॉजी है उसमें 20 से 25 मार्क्स भी ले लिए ना, 20 से 25, तो यहाँ भी आप क्या करोगे, अगर किसी बंदे को, किसी कैंडिडेट को मैथ बिल्कुल नहीं आता, आर्ट के बच्चे को, तो भी वो 15 से 20 नंबर इसमें भी ले लेगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो इस तरह से हम देखते हैं कि जो हमारा 40 नंबर यहाँ से कवर हो जाते हैं। लेने कितने हैं आपको, 90 नंबर लेने हैं, 90 नंबर लेना है। 90 में जो हमारा स्टेट है वो क्वालिफाई माना जाता है। क्या माना जाता है, क्वालिफाई माना जाता है, कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है, ठीक है फ्रेंड्स। अब चलते हैं जो हमारा थर्ड सेक्शन रहता है कॉमन पेपर का, क्योंकि कॉमन पेपर है वो हमारा 90 मार्क्स का है और 90 मार्क्स ही हमें Crack करने के लिए लेने हैं एग्जाम में, ठीक है। तो यहाँ हमारा थर्ड जो पोर्शन रहता है उसमें हम फ्रेंड्स हम देखते हैं कि 15 मार्क्स की इंग्लिश आती है। अगर हमारा सब्जेक्ट इंग्लिश है तो हमारा 15 प्लस 60, यहाँ पे हमारा जो Syllabus बनता है वो 75 मार्क्स का बनता है। तो फ्रेंड्स वहाँ आपने 40 नंबर ले लिए तो और यहाँ पे 50 ले लिए तो भी आप क्या हो, क्वालिफाइड ही रहोगे, ठीक है। काफ़ी इजी है। इसी तैयारी को, इस Strategy को मैंने फॉलो किया है, वन बाई वन किया है और टिक मार्क करती चल चली हूँ मैं। जैसे फ्रेंड्स देखो, मैंने मान लो ब्लड रिलेशन का कर लिया, ब्लड रिलेशन का कर लिया तो मैंने टिक मार्क लगा दिया। फिर उसके बाद कैलेंडर का कर दिया तो टिक मार्क लगा दिया। फिर उसके बाद क्या किया मैंने, जैसे एज वाले कर लिए तो एज वाले पे भी टिक मार्क लगा दिया। तो फिर फ्रेंड्स मेरे को ये कॉन्फिडेंस आ जाता है कि भाई मेरा इस रीजनिंग है वो कंप्लीट है, 10 मार्क्स को कोई नहीं लेके जाने वाला, ठीक है। इंग्लिश हमारा सब्जेक्ट है, उसमें तो हम पीछे रह ही नहीं सकते, ठीक है। इंग्लिश के भी मैं बताऊंगी कौन कौन से जो टॉपिक हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। इंग्लिश की तैयारी करिए, साथ में साइकोलॉजी की करिए, और हिंदी हमारी वैसे भी मदर टंग है, वैसे भी आपकी अच्छी ही होगी, ठीक है। रीजनिंग बहुत ईजी रहता है। फिर उसके बाद हरियाणा जी के बहुत थोड़ा सा Syllabus है जो 10 नंबर का मिलेगा, ठीक है। तो इस तरह से कोई भी टफ नहीं है, आप अपनी Strategy को अभी से फॉलो करिए। 2 Month वैसे देखें तो बहुत थोड़े हैं, लेकिन अगर हम 2 Month में 4-4 घंटे की भी तैयारी करते हैं तो सोच के देखो कि हमने कितने घंटे रीडिंग की है, ठीक है। तो वो आपको सिलेक्शन श्योर ही दिलाएगी। तो यहाँ हमारा इंग्लिश है वो ग्रामर से पूछा जाता है।
ग्रामर आती है जिसमें बेसिक ग्रामर आती है, क्योंकि फ्रेंड्स ये ग्रामर वाला पोर्शन होता है सभी के लिए इक्वल आता है, चाहे आपका साइंस का पेपर हो, चाहे एस एस टी का हो, चाहे आपका पोल पोल साइंस का हो, चाहे आपका मैथ्स का हो। ये इंग्लिश है हमारी पंद्रह नंबर की, ये कॉमन आएगी सभी में। हमारे पेपर में ऐसा नहीं कि हमारी हमारी आएगी तो टफ आएगी, ये सभी के लिए है तो मॉडरेट ही आती है। इसमें जो मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक्स रहते हैं वो हमारे पार्ट्स ऑफ स्पीच रहते हैं, पार्ट्स ऑफ स्पीच रहते हैं जो कि आठ हैं, जिसमें अगर हम बात करें तो वर्ब, नाउन, प्रोनाउन कि भाई ये कौन सा है, नाउन है या प्रोनाउन है, या फिर भाई एडजेक्टिव है, एडजेक्टिव, एडवर्ब, ठीक है, और कंजंक्शन, कंजक्शन, इंटरजेक्शन, ठीक है, इंटरजेक्शन। तो इस तरह से हमारे कुछ ये टॉपिक्स हैं जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। फिर फ्रेंड्स एक आर्टिकल आता है, आर्टिकल बहुत पूछा जाता है आर्टिकल, और आर्टिकल के साथ साथ हमारे जो डिटर्मिनर्स हैं वो भी पूछे जाते हैं। डिटर्मिनर्स क्या कि भाई सम है, इसका यहाँ क्या यूज है, और सम है वो क्या है, आर्टिकल है, डिटर्मिनर्स है, कौन सा डिटर्मिनर है, और काउंटेबल है, अनकाउंटेबल है, ऐसे करके पूछा जाता है। एडवर्ब पूछी जाती है कि भाई इसमें एडवर्ब कौन सा है, या अंडरलाइन वर्ड है वो क्या है, एडवर्ब है, एडजेक्टिव है, या फिर नाउन है, प्रोनाउन है, ऐसे करके क्वेश्चन है वो पूछे जाते हैं। तो बेसिक ही हमारी ग्रामर आती है। दूसरा जो मोस्ट इम्पोर्टेंट यहाँ से पूछा जाता है वो रहता है टेंस। टेंसेज हैं काफ़ी पूछे जाते हैं कि इसमें कौन सा टेंस यूज किया गया है, या टेंस फिल करवाया जाता है कि भाई एक लाइन दे दी, उसमें आपको ये देखना है कि यहाँ पे आपको कीवर्ड पकड़ना है कि ये कीवर्ड कौन से टेंस में आता है, तो वही टेंस हमें फिल करना होता है। तो फ्रेंड्स ये कुछ बेसिक टॉपिक है हमारे ग्रामर के। फिर आते हैं हमारे वोकैब से रिलेटेड। वोकैब से आपको क्या पूछ लिया जाता है, सिनोनिम्स, एंटोनियम्स और वर्ब फ्रेज, फ्रेजल वर्ब या वर्ब फ्रेज, ईडियम्स पूछे जाते हैं, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ से दो तीन क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाएंगे, चार भी पूछ ले बंदा, पांच भी पूछ ले, और चार पांच क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाएंगे। तो इस तरह से हमारी फिफ्टीन नंबर की जो ग्रामर रहती है वो यहाँ से ही आती है। एक आध बार कैसे, जैसे पेपर को टफ बनाने के लिए जो हमारे क्लोज वगैरह है वहाँ से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, फ्रेज हैं वहाँ से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। लेकिन फ्रेंड्स जो क्लोज और जो फ्रेज वगैरह है वो हमारी जो सिक्सटी मार्क्स का जो सब्जेक्ट आता है ना वहाँ ज़्यादा पूछा जाता है। यहाँ पे जो या हमारा जो पूछा जाता है वो हमारी जो बेसिक ग्रामर है वहीं से पूछा जाता है, तो काफ़ी इजी है, आपको आप कर पाओगे। जो वोकैब है वो थोड़ा सा पोर्शन हमारे लिए टफ पड़ता है because of our mother tongue is Hindi. हम हिंदी को नहीं बोल, हिंदी को ही बोलते हैं, इंग्लिश को हम बोलते नहीं हैं, तो हमारी वोकैब इतनी ज़्यादा नहीं है। फिर भी फ्रेंड्स इसकी एक बुक सजेस्ट करूँगी आपको, जो पैरामाउंट की बुक है प्लिंथ टू पैरामाउंट, वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। उसमें जितने भी आपके 200 से 300 ही वोकैब के वर्ड दिए हुए हैं, तो वो भी अगर आप कर लोगे तो श्योर ही आप सिलेक्शन ले जाओगे। फिर साथ ही साथ वो जो प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन है वो भी रिपीट होते हैं कई बार, ठीक है फ्रेंड्स, तो वो भी आप कर लेना। प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है, प्रैक्टिस आपको लगानी है। तो वही अगर हिंदी की बात करें तो हिंदी में भी सेम यही हमारा सब्जेक्ट रहते हैं, यही हमारे टॉपिक्स रहते हैं। हिंदी की बात करेंगे अब, हिंदी भी हमारी 15 मार्क्स की आती है, जिसमें वही हमारा क्या बेसिक ग्रामर आती है, जिसमें लिंग, वचन, विशेषण, क्रिया, पदबंध, पदबंध से क्वेश्चन पूछा गया था भाई पिछली बार, पदबंध और रस, अलंकार, अलंकार वहाँ भी पूछे जाते हैं, यहाँ भी अलंकार कई बार पूछा जाता है, एक आध बार। हमारा जो बेसिक सब्जेक्ट है वहाँ पूछे जाएंगे अलंकारों से, ठीक है, लेकिन हिंदी से पूछ लिए जाते हैं कई बार। एक आधी बार ऐसा हुआ कोई बुक का नेम, ठीक है, बुक्स का नेम, तो हमारी यहाँ आपको क्या मान के चलना है, यहाँ भी हमारी जो ग्रामर आएगी वो बेसिक ही आएगी। जो हमारे लिंग वचन है, वर्ण काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वर्ण इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, वाक्य है वो भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये दो टॉपिक सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, काफ़ी टाइम्स पूछे जाते हैं फ्रेंड्स। की वर्ड आप इनको मानिए कि जो हमारी सक्सेस की की इनको मान के चलिए। जो हमारी ग्रामर है, हिंदी की जो ग्रामर है वो यहाँ से काफ़ी ज़्यादा पूछी जाती है। तो आई होप सो गाइज ये आपको कवर हो गए होंगे। अब चलेंगे हमारे जो सब्जेक्ट स्पेसिफिक है, यहाँ से भी फ्रेंड्स अगर हम मान के चले आप 10-10 नंबर ले लेते हैं, तो आपने पहले क्या लिए हैं 40 नंबर और यहाँ से 20 नंबर और आ गए तो 60 नंबर आ गए। अब क्या रहता है, जो हमारा सब्जेक्ट रहता है उसमें आप 30 से 35 मार्क्स ले सकते हो, तो आपका htet है वो क्वालिफाई हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये आपको ध्यान में रखना है, ऐसे ही चलना है। जो टॉपिक आप कर लेते हो उस, उसको आप टिक मार्क करिए और आगे बढ़ते चलिए। फिर आपको क्या करना है, जैसे ही आपने पूरा Syllabus है वो कर लिया तो उसके बाद आप क्या करोगे, रिवीजन लोगे, दूसरी रीडिंग लोगे, वो बहुत जल्दी ली जाएगी। फिर आप तीसरी रीडिंग लोगे, ऐसे करके तीन से, तीन से चार रीडिंग आपको लेनी है और फिर आप क्या करोगे, उसके प्रैक्टिस लगाने शुरू कर दोगे। प्रीवियस ईयर्स यहाँ पे आपको मिल जाएंगे यूट्यूब पे, तो वहाँ से देख लेना। हम भी जो हमारा htet का कोर्स है, जो इंग्लिश सब्जेक्ट स्पेसिफिक है, उसको हम आगे लेके चल रहे हैं, एनसीईआरटी आपको करवा रहे हैं। एनसीईआरटी से काफ़ी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं फ्रेंड्स। यहाँ हम चलेंगे सब्जेक्ट जो हमारा क्या है, इंग्लिश। इंग्लिश की ही बेसिकली हम बात करेंगे, English for PGT and TGT दोनों की इसी में बात करेंगे, पीजीटी और टीजीटी। तो फ्रेंड्स इंग्लिश है, इसको हम तीन से चार पार्ट्स में बांट लेंगे। जो हमारी साठ नंबर की इंग्लिश आती है, जिसमें हमारा क्या होता है, लिटरेचर आएगा और हमारा ग्रामर आएगा। यहाँ मैं पीजीटी की बात कर रही हूँ, पहले पीजीटी करें, करेंगे थोड़ी सी बात पीजीटी। तो इसको फ्रेंड्स हम चार पोर्शन में बांट लेंगे, चार भागों में बांट लेंगे, जिसमें आपको एक एक पोर्शन को कंप्लीट करते जाना है। जैसे पहले आप क्या करोगे, मान लो लिटरेचर के क्वेश्चंस कर लिए, फिर उसके बाद क्या करोगे, एनसीईआरटी के क्वेश्चन कर लिए, फिर उसके बाद टर्म्स हैं उनको कर लोगे, फिर एनसीईआरटी को कर लोगे। तो पहला जो पार्ट रहता है उसको मैं डालती हूँ लिटरेचर। यहाँ से जो हमारे क्वेश्चन पूछे जाएंगे तीस से चालीस के बीच में, पैंतीस भी हो सकते हैं, बत्तीस भी हो सकते हैं, चालीस भी हो सकते हैं। दूसरा जो पोर्शन है वो है हमारा एनसीईआरटी। एनसीईआरटी से आठ से दस क्वेश्चन हमारे पूछे जाते हैं। फिर तीसरा जो हमारा पोर्शन है वो है ग्रामर। ग्रामर रहता है, ग्रामर से हमारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं तीस, अराउंड तीस और पैंतीस मैं लिख देती हूँ। अगर कोई क्वेश्चन इसमें कम हो जाते हैं तो इसमें बढ़ जाएंगे, इसमें कम होते हैं तो इसमें बढ़ जाएंगे, ठीक है। फिर हमारा आता है लास्ट में terms and forms of literature. यहाँ से चार से पाँच हमारे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो हम देखते हैं फ्रेंड्स जो हमारा रेशियो क्या रहेगा, तीस तीस क्वेश्चन पूछ लिए, मान लो तीस यहाँ से तीस यहाँ से पूछ लिए, बेसिकली दो ही पोर्शन मेन है। लेकिन फ्रेंड्स क्या होता है, जैसे हम पहले ही htet की बात करते हैं 2021 की, तो उसमें लिटरेचर बहुत थोड़ा पूछा गया था, बीस से तीस क्वेश्चन ही पूछे गए थे, ठीक है फ्रेंड्स। बाकी क्या था उसमें, एनसीईआरटी थी और ग्रामर थी, ठीक है। ये मैंने ज़्यादा क्यों लिखे हैं, मैक्सिमम लिख दिए, ठीक है, इतना नहीं कि इतने आएंगे, मैक्सिमम है, ठीक है। कई बार जो एग्जाम होता है उसमें लिटरेचर ज़्यादा पूछ लिया जाता है, कई बार ग्रामर ज़्यादा पूछ ली जाती है, इनका रेशियो इतना ही रहता है, एनसीईआरटी इतनी ही पूछी जाएगी, टर्म्स है वो इतनी ही पूछी जाएंगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो पहले बात कर लेते हैं कि लिटरेचर में क्वेश्चन है वो कहाँ से आते हैं। तो लिटरेचर में जो हमारा लिटरेचर आता है वो चौसर से, चौसर टू कहाँ तक आता है, modern, Chaucer to modern English, जो हमारा ब्रिटेन का इंग्लिश लिटरेचर आता है। इसमें फ्रेंड आपको ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना है, इसमें जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो मेन मेन जो हमारे मेजर राइटर और पोइट्स हैं वहाँ से पूछे जाते हैं। जैसे हमने चौसर पढ़ा, फिर उसके बाद विलियम शेक्सपियर पढ़ा, फिर उसके बाद हमने ड्राइडन स्पेंसर पढ़ा, मिल्टन पढ़ा, अलेक्जेंडर पोप पढ़ा, यूनिवर्सिटी वीट्स पढ़े, विलियम ब्लैक पढ़ा, रॉबर्ट साउदी पढ़ा, डब्ल्यू बी ईट्स पढ़ा, वर्ड्सवर्थ पढ़ा, कोलरिज पढ़ा, पीबी शेले पढ़ा, ठीक है, रॉबर्ट साउदी, और फिर उसके बाद ब्राउनिंग के ऊपर आ गए, फिर हम टॉमस हार्डी के, Bernard Shaw, J B Shaw, T S Eliot. तो मैंने जो गिने चुने Charles Dickens, Emily Dickinson, Frost से जो अमेरिकन राइटर रहते हैं, Frost, Walt Whitman, Charles Dickinson, ठीक है, तो वहाँ से कुछ इंपॉर्टेंट ये राइटर जिनके मैंने नाम गिनाए हैं, ये राइटर तो आपको करने ही हैं, चाहे आप दोबारा से वीडियो को रिपीट करके देख लेना, ठीक है। तो ये जो हमारे इनके इम्पोर्टेंट वर्क को आपको याद करना है। फिर चलते हैं, हमारा दूसरा आता है इंडियन इंग्लिश राइटिंग से। Indian English writing, Indian English writing की अगर हम बात करें तो फ्रेंड्स आर के नारायण, ठीक है, मुल्क राज आनंद, खुशवंत सिंह, विक्रम सेठ, Salman Rushdie, Rudyard Kipling, Ruskin Bond, Nissim Ezekiel, Kamala Das, Kiran Desai और अनीता देसाई, ठीक है, इनके काफ़ी इंपॉर्टेंट वर्क हैं, उनको ही आपको लर्न करना है। साथ, साथ ही साथ आपको जो अवार्ड्स दिए जाते हैं, साहित्य अकेडमी अवार्ड वगैरह, पुलित्जर प्राइज़, नोबेल प्राइज़, इनके बारे में आपको ध्यान में रखना है। तो ये इंपॉर्टेंट रहते हैं। और हमारे, हमारा जो अमेरिकन लिटरेचर है उसके जो इम्पोर्टेंट आठ से दस राइटर हैं उनको बस करके जाना है, वो भी बेसिकली मोटे मोटे पर, ज़्यादा डीप नहीं जाना आपको कि भाई एक एक की आप बुक पढ़ोगे, नॉवल पढ़ोगे कि भाई ये नॉवल है, इसकी स्टोरी क्या है, बाय चांस इंपॉर्टेंट करेक्टर पूछ लिए जाते हैं, अन्यथा अदरवाइज कुछ नहीं पूछा जाता इतना डीप, ठीक है। फिर आता है हमारा जो वर्ल्ड के अलग से जो लिटरेचर है, वर्ल्ड के जो अदर कंट्री है, जैसे कनेडियन, कनेडियन लिटरेचर है, फिर उसके बाद अफ्रीकन, यहाँ शायद पता नहीं आपको दिखाई देगा या नहीं, अफ्रीकन, और फिर पूछा जाता है ऑस्ट्रेलियन। ऑस्ट्रेलियन यहाँ फ्रेंड्स क्या होता है, मैंने आपको करवा भी रखे हैं कनेडियन लिटरेचर के मोस्ट इंपॉर्टेंट राइटर पोइट, और अफ्रीकन के करवा रखे हैं। ऑस्ट्रेलियन लिटरेचर के ओनली दो तीन क्लास ही होंगी, वो आपको मैं करवा दूंगी जो हमारा एग्जाम होगा उससे पहले। तो इनके इंपॉर्टेंट आपको राइटर पोइट करने हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये काफ़ी थोड़ा सा आपका Syllabus रहता है। फिर चलते हैं हम एनसीईआरटी के ऊपर। एनसीईआरटी होती है फ्रेंड्स, यहाँ पे थोड़ा सा रब करके दिखाना पड़ेगा आपको, एक बार रुकना। एनसीईआरटी के ऊपर चलेंगे। ये आपको क्या मान के चलना है, मैक्सिमम थर्टी, थर्टी ही मानना, यहाँ मैक्सिमम, मैक्सिमम थर्टी ही मानना, और आठ से दस हमारे एनसीईआरटी और चार से पाँच हमारे टर्म्स रहती हैं, फॉर्म्स ऑफ englishliterature रहती हैं। तो एनसीईआरटी हमारी आती है नाइन टू ट्वेल्व, और हम टीजीटी लेवल की बात करते हैं तो सिक्स टू एट आती है। टीजीटी में जो लिटरेचर होता है फ्रेंड्स, टीजीटी की बात कर लेते हैं, वो दस से पंद्रह क्वेश्चन ही पूछे जाएंगे, ज़्यादा नहीं पूछे जाएंगे। मैक्सिमम रहता है दस से पंद्रह क्वेश्चन, और यहाँ हमारे जो पूछे जाते हैं इसका रेशो बढ़ जाता है, दस से पंद्रह क्वेश्चन हमारे एनसीईआरटी के हो जाते हैं tgt English में।
ठीक है। बाकी सेम है, आगे ग्रामर ज़्यादा पूछी जाएगी, literature बहुत थोड़ा पूछा जाएगा, 10 से 15 ही। बाकी आपका जो syllabus है एनसीईआरटी का वहाँ से फिर ग्रामर आती है 30 मार्क्स की, वो आएगी, फिर 3 से 4 आपके टर्म्स पूछे जाएंगे, वो जो आप इजीली कर सकते हो। एक एक राइटर की लिस्ट बनाइए, इंडेक्स बनाइए अपने रजिस्टर में, और फिर उनको टिक मार्क करते चलिए कि भाई मेरे को शेक्सपियर है उनके इंपॉर्टेंट वर्क याद हो गए, फिर हम टॉमस हार्डी के कर लिए, फिर हमने इलियट के कर लिए, फिर हमने जे बी शाह के कर लिए, ठीक है। इस तरह से आपको लेके चलना है। नोबेल प्राइज़ है वो पहला नोबेल प्राइज़ किसको दिया गया था, ठीक है, जे बी साहब को नोबेल प्राइज़ कब दिया गया था, टी एस इलियट को कब दिया गया था, अब नोबेल प्राइज़ 2021 का किसको दिया गया है। तो इस तरह से आपको करके चलना है। तो एनसीईआरटी की सीरीज फ्रेंड्स हमने स्टार्ट कर रखी है, होप सो मैं आपको कंप्लीट करवा दूंगी एग्जाम से पहले पहले, आप रिवीजन भी कर पाओगे और जो पूरा syllabus है वो भी आपका कवर हो जाएगा। अब बात कर लेते हैं कि ग्रामर में क्या आता है। ग्रामर की अगर हम बात करें तो मोस्ट इंपॉर्टेंट जो हमारा टॉपिक रहता है वो रहता है figure of speech. Figure of speech है वो यहाँ से कई बार 5 से 6 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पार्ट्स ऑफ स्पीच जो मैंने आपको पहले ही बताया, part of speech, part of speech से यहाँ फिर से 8 से 10 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। फिर बाकी रहते हैं हमारे सेंटेंसेस से, सेंटेंसेस से रिलेटेड, जिसमें क्लॉज वगैरह और सेंटेंस के जो फॉर्मेशन होती है, नरेशन, वॉइस, फ्रेज, ठीक है, ये पूछे जाते हैं। और बाद में आता है हमारा वोकैब का सेक्शन। वोकैब होती है 5 से 7 नंबर की पूछ ली जाती है फ्रेंड्स। तो वोकैब काफ़ी इजी है, वो काफ़ी टफ पड़ता है। वोकैब आपको मैंने अभी अभी आपको बताया, प्लिंथ टू पैरामाउंट करिए, उससे ही वोकैब है वो आपकी कंप्लीट हो जाएगी। उसकी कम से कम भी 3 से 4 रीडिंग आप लीजिएगा। और पार्ट्स ऑफ स्पीच को, फिगर ऑफ स्पीच को अच्छे से करके जाना। सेंटेंस की फॉर्मेशन है, सेंटेंस क्लोज है, सेंटेंस फ्रेज है, नरेशन है, वॉइस है, उनको अच्छे से करके जाइए। और जैसे हम टिपिकल सॉरी कॉम्प्लेक्स सेंटेंस कैसे बनते हैं, कंपाउंड सेंटेंस कैसे बनते हैं, उनको उनका जो स्ट्रक्चर है उनको करके जाइए, ठीक है। फिर आती है हमारे टर्म्स। टर्म्स की अगर हम बात करें तो हमारी टर्म्स जैसे ड्रामा है क्या है, ड्रामा की डेफिनेशन क्या है, कथारसिस है वो क्या है, नोवेल है वो क्या है, एलिजी है क्या है, पास्टरल एलिजी क्या है, रिदम है क्या होती है, शेक्सपियरियन रिदम क्या है, सोनेट्स है वो क्या है, कितनी लाइंस की होती है, जो बैलेड होती है वो क्या होती है, क्या उसकी थीम होती है। तो इस तरह से जो हमारे टर्म्स हैं उनके बारे में पूछा जाता है। तो I hope so guys ये आपको क्लियर हो गए होंगे। अब चलते हैं कि हम थोड़ी सी Strategy की और बात कर लेते हैं, कुछ बेसिक पॉइंट्स की बात करेंगे।
तो फ्रेंड्स दो महीने रहते हैं जो आप इजीली कवर कर पाओगे, मेरे को विश्वास है, ठीक है, क्योंकि मोटिवेशन काम करता है। अब आपको वैकेंसीज दिखाई दे रही हैं क्योंकि गवर्नमेंट है वो 2024 में इलेक्शन हेल्ड करेगी, तो उससे पहले आपको कच्चा या पक्का कैसा भी लगा के ज़रूर जाएगी। तो यहाँ फ्रेंड्स हम बात करें, मान लो आपने क्या किया फ्रेंड्स, नोट्स बनाने शुरू कर दिए। अब नोट्स बिल्कुल शॉर्ट फॉर्म में, शॉर्ट फॉर्म में, शॉर्ट फॉर्म में आपने नोट्स बनाया। साथ ही साथ आपने क्या किया, एक तो literature चला लिया, literature पढ़ रहे हो रोज, इसके साथ टू सब्जेक्ट और प्लस कर दिए, टू सब्जेक्ट और, जिसमें क्या हो फ्रेंड्स ये मैं मेरी जो Strategy है उसी को आपके साथ शेयर करी हूँ। साथ में आपने रीजनिंग ले लिया, रीजनिंग ले लिया और एंड हरियाणा जीके ले लिया, ठीक है। इन दोनों को हमने एक साथ चला लिया। जैसे मैं आज पढ़ रही होती हूँ तो आज मैं क्या करूँगी, एक घंटा literature को दूंगी, एक घंटा रीजनिंग को दूंगी और एक घंटा हरियाणा जीके को दूंगी। मैंने दिए, मान लो पूरा दिन हमने ये किया, मैंने पढ़ लिया आज मैं Chaucer complete, Chaucer complete write down कर लिया और पढ़ लिया। ऐसे ही करना आप, कंप्लीट पढ़ा आपने, क्लियर कर लिया। फिर आपने क्या किया, क्वेश्चंस लगाए, क्वेश्चंस लगाए या यूट्यूब पर आपने प्रैक्टिस कर ली भाई, ठीक है, यूट्यूब पे, तो आपका एक चैप्टर है वो कंप्लीट हो गया। ऐसे करके आपके पास तीस से पैंतीस ही राइटर होंगे जिनको आपको करना है। कोई राइटर छोटा होगा, कोई बड़ा होगा, कोई थोड़ा लिखता है, कोई ज़्यादा लिखता है। तो चौसर काफ़ी बड़े हमारे राइटर पोइट माने जाते हैं, ठीक है फ्रेंड्स, जो हमारे father of English poetry, englishiterature हैं। तो यहाँ से काफ़ी क्वेश्चन पूछने की एक्सपेक्टेशन हम रख सकते हैं। फिर फ्रेंड्स मैंने रीजनिंग में आज एक टॉपिक उठाया, मान लो एज वाला, काफ़ी बड़ा चैप्टर है। एज का चैप्टर मैंने दो घंटे में कवर कर लिया, प्रैक्टिस लगाई, रूल्स देखे, ट्रिक्स देखी, आपका ये कंप्लीट। हरियाणा जीके मैंने क्या किया, कल्चर उठाया आज, हरियाणा जीके का कल्चर, और कल्चर में मैंने डांस और फेयर्स कर लिए और हिस्टोरिकल प्लेस कर लिए, हिस्टोरिकल प्लेसेस कर लिए, ठीक है। तो मैंने तीन टॉपिक उठाए, आपको ऐसे ही करना है। आज आपने क्या किया, सपोज करो आज आपने चौसर पढ़ा, पढ़ा, रीजनिंग का कोई भी टॉपिक किया, कर लिया। कितने डेज लगेंगे आपको, पैंतीस टॉपिक इसके हैं, पैंतीस टॉपिक इसके हैं, जो रीजनिंग है मुश्किल से आप पंद्रह टॉपिक ही कर पाओगे। मेरा मतलब ये नहीं है, मान लो आपने मैक्सिमम पंद्रह टॉपिक कर लिए तो पंद्रह दिन चले। हरियाणा जीके है, हरियाणा जीके में वही पैंतीस से चालीस टॉपिक हैं, ये आपने कर लिए, जिसमें पॉलिटिकल हिस्ट्री और कल्चर वगैरह, जियोग्राफी वगैरह आपने कर ली। तो फ्रेंड्स यहाँ बीस दिन में हरियाणा जीके और ये तो कंप्लीट हो जाएंगे, चौसर चलेगा, चौसर का मतलब हमारा लिटरेचर चलेगा। तो फिर आप क्या करोगे, साइकोलॉजी को ऐड कर लोगे। ये आपने कर लिया हरियाणा जीके और रीजनिंग, तो आप क्या करोगे, साइकोलॉजी को ऐड कर लोगे। साइकोलॉजी की आपको क्या करोगे, एक एक थ्योरी करनी शुरू कर दी, एक एक थ्योरी। और थ्योरी ऐसे नहीं करनी है कि भाई पढ़ के छोड़ दी, उसके क्वेश्चंस लगाने हैं, ठीक है, क्वेश्चंस लगाने हैं और शॉर्ट नोट्स बनाने हैं। शॉर्ट नोट्स बनाओगे ताकि फ्रेंड्स जैसे ही आपका एग्जाम हो सभी के शॉर्ट नोट बनाने हैं, तो एक दिन में ही आप Syllabus को एक रीडिंग ले लो, एक ही दिन में आप सब Syllabus को कवर कर लो। तो यहाँ आपको ये Pattern फॉलो करना है और आप क्या करोगे, with in fifty days, with in fifty days आप अपना कंप्लीट Syllabus कर लोगे, ये मेरे को पूरा विश्वास है अगर आप इस Strategy से चले तो, ठीक है। और फिर लास्ट के जो टेन डेज रहते हैं उसमें आप क्या करोगे, प्रैक्टिस सेट लगाइए, ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस सेट लगाइए। प्रैक्टिस सेट जितने भी लगाओगे उतनी आपकी पॉसिबिलिटी होती जाएगी, उतनी आप सक्सेस की ओर बढ़ते जाओगे। जैसे आपने डेढ़ सौ मार्क्स का प्रैक्टिस सेट लगा के देखा तो उसमें आपके आए सेवेंटी मार्क्स, धीरे धीरे बढ़ते बढ़ते सेवेंटी फाइव, एट्टी फाइव और नाइन्टी फाइव और वन जीरो फाइव, ठीक है, वन जीरो टेन, इतने मार्क्स आपके स्टार्ट हो जाएंगे। दिन में दो से तीन प्रैक्टिस सेट लगाइए। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी ये Strategy पसंद आती है, फॉलो करते हो, तो मेरे को कमेंट बॉक्स में बताइए। और जैसे ही आपका एग्जाम अगर इस Strategy से Crack Crack होता है तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो काफ़ी अच्छी मैंने आपके साथ अपनी Strategy शेयर की है, जो मेरी Strategy रहती थी, जिससे मैंने tgt pgt और htet जितने भी एग्जाम हुए हैं चार से पाँच, वो मैंने आपको Crack करे हैं, तो वो इसी Strategy से Crack करे हैं, ठीक है। तो आई होप सो गाइज काफ़ी पसंद आएगी क्लास, और लाइक शेयर सब्सक्राइब करना न भूलना। इसी के साथ have a good day and best of luck.